तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस एक बहुत ही बड़ी अपडेट्स है एंड इस वीडियो के अंदर सारी मेजर अपडेट्स ही हैं एंड ये Seth Rollins को लेकर। तो भाई Cody Rhodes तो Smackdown के अंदर आने ही वाले हैं, साथ में Seth Rollins भी आने वाले हैं। रॉलिंस भी हो चुके हैं कंफर्म। अभी ये इस वीक के एपिसोड की बात नहीं कर रहा हूँ, ये अगले वीक के एपिसोड की बात कर रहा हूँ। आठ मार्च का जो फ्राइडे नाइट Smackdown का एपिसोड होगा वहाँ पे आपको रॉलिंस भी देखने को मिलेंगे एंड साथ में रॉलिंस ही नहीं बल्कि रॉक, रोमन, कोडी तीनों देखने को मिलेंगे, रोमन भी देखने को मिलेंगे। The Rock, Roman Reigns, Cody Rhodes and Seth Rollins are now all being advertised for the March eighth twenty twenty four episode of SmackDown in Dallas, Texas. तो भाई रोमन का भी यहाँ पे होना कंफर्म हो चुका है। रोमन आपको पता ही है भाई कैसा शेड्यूल फॉलो करते हैं, लेकिन रोमन भी यहाँ पे है तो एक बहुत ही अच्छा पॉजिटिव साइन लगता है कि अब रोमन भी WrestleMania तक बैक टू बैक अपीयर होंगे, यानी कि सबके शेड्यूल डब्ल्यू ने भाई बहुत ही टाइट कर दिए, चाहे वो रॉक हो, चाहे रोमन हो, चाहे रॉलिंस हो, चाहे कोडी हो। रॉलिंस कोडी का तो शुरू से ही था, रोमन का नहीं था, लेकिन अब रोमन का भी दिख रहा है। एंड रॉक का तो भाई हमने कभी सोचा ही नहीं था, लेकिन रॉक का भी अब दिख रहा है। तो यहाँ पे आठ मार्च के एपिसोड के लिए अनाउंस कर दिए गए हैं रोमन एंड रॉक, साथ में कोडी एंड रॉलिंस। तो क्या इसका मतलब है कि इनका मैच आठ मार्च तक कंफर्म हो जाएगा WrestleMania के लिए? क्या WrestleMania के लिए कंफर्म हो जाएगा कि हमें Roman and Rock versus Cody and Rollins देखने को मिलेगा? Because तभी सेंस बनता है रॉलिंस का यहाँ पे आने का। तो अभी के हिसाब से ये कुछ बताया जा रहा है, डब्ल्यू डब्ल्यू ने इनको ऑफिशियली एडवर्टाइज कर दिया है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में एंड ये है Cody Rhodes को लेके। तो भाई WrestleMania में Cody Rhodes फेस करेंगे roman reigns को अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप के लिए। तो देख लेते हैं Cody Rhodes के शेड्यूल को एक बार कि Smackdown में वो कब कब आने वाले हैं, कब कब के लिए Smackdown के लिए वो एडवर्टाइज्ड हैं। तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे Cody Rhodes को कब कब के लिए अनाउंस करा गया है। इस वीक तो Cody Rhodes आने ही वाले हैं एक मार्च को, उसके बाद फिर आठ मार्च को आएंगे, मैंने आपको जस्ट बताया डैलस से होगा Smackdown। Then उसके बाद वापस पंद्रह मार्च को भी आएंगे, मेम्फिस से होगा, टेनेसी से। तो ये बैक टू बैक तीन Smackdown के लिए कंफर्म है। रॉक भी बैक टू बैक तीन Smackdown के लिए कंफर्म है। तो I guess अगर रॉक आ रहे तो रोमन भी बैक टू बैक तीन आएंगे, because एक इस वीक आ रहे हैं रोमन, अगले वीक भी रोमन आएंगे, तो उसके अगले वीक भी आएंगे ही आएंगे, इतना तो मैं गेस कर सकता हूँ। अभी के हिसाब से Cody Rhodes back to back इन तीन एपिसोड्स के लिए कंफर्म करे गए। अगर बात करी जाए इसके बाद की, तो अभी इसके बाद की अनाउंसमेंट नहीं है, लेकिन इसके बाद भी कोडी आएंगे ही आएंगे, because WrestleMania तो और ज़्यादा करीब आते जाएगी ना, तो WrestleMania करीब आएगी तो सुपरस्टार्स और ज़्यादा अपीयर होंगे, ऐसे नहीं कि एबसेंट होंगे। तो अभी के हिसाब से Cody back to back confirm है पंद्रह मार्च के लिए। इसके बाद की अनाउंसमेंट होगी तो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन अगर आप ये पूरा शेड्यूलिंग का चेक करो इकतीस मार्च तक का, तो टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह शोज़ हैं एंड टोटल उन्नीस शोज़ होने वाले हैं, बताया जा रहा है WrestleMania से पहले तक के। अगर ये हाउस शोज़ वगैरह को काउंट किया जाए तो Raw Smackdown एक्सक्लूड करके कोडी इनमें से मैक्सिमम में अपीयर होने वाले हैं। तो भाई Cody Rhodes है ना क्लियरली वर्क हॉर्स है वो दिख रहा है एंड इसको वो रोड टू WrestleMania में बहुत अच्छे से प्रूव करने वाले हैं। अभी के हिसाब से Cody Rhodes का शेड्यूल कुछ है जो कि कोडी ने खुद से कंफर्म करा, खुद से अनाउंस करा। क्या थॉट्स है, क्या रिएक्शन है, आप लोग कमेंट करके बता सकते हो। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में एंड एक मेजर स्टोरी है। तो भाई CM Punk WrestleMania में अपीयर हो सकते हैं, चांसेस अब इसके बहुत ज़्यादा अच्छे बन चुके हैं। मैंने आपको बताया था कि बूजर ने एक ट्वीट किया था कि क्या पता CM Punk भाई स्पेशल गेस्ट रेफरी बन जाए ड्रू मैकेंटायर और Seth Rollins के मैच के अंदर, लेकिन वो उनका सिर्फ सवाल पूछना था, कह रहे थे वो कि मैं हिंट वगैरह नहीं दे रहा हूँ, लेकिन देख के लग रहा है कि अब शायद वो हिंट ही था, because W W advertise कर रही है CM Punk को गो होम शो के लिए WrestleMania से पहले जो होगा मंडे नाइट रॉ उसका एक अप्रैल को ये रॉ होने वाला है, यानी हमारे यहाँ दो अप्रैल को। एंड इसके लिए C M Punk officially W W के वेबसाइट पे advertised हैं, वो भी बहुत अच्छे तरीके से हाईलाइट करके। अब यहाँ पे cm punk क्यों advertised है, क्यों आने वाले हैं, तो भाई दो तीन गेसेस है मैं आपको बता देता हूँ। अब एक तो ये हो सकता है कि cm punk यहाँ पे आएंगे ड्रू मैकेंटायर और Seth Rollins के मैच को हाइप करने की, भाई तुम दोनों में से जो भी जीतेगा उसको मैं आगे फेस करने वाला हूँ, because जब मैं वापस आऊँगा तो ये वर्ल्ड टाइटल मेरी होने वाली है। ऐसा कुछ cm punk कह सकते हैं, इस मैच को और ज़्यादा हाइप कर सकते हैं। या तो दूसरा हो सकता है कि cm punk खुद आके इस मैच में स्पेशल गेस्ट रेफरी का रोल निभाने के लिए अनाउंसमेंट करेंगे कि मैं इस मैच में स्पेशल गेस्ट रेफरी बनूंगा। तो ये दो सबसे लाइकली चीज़ है भाई, मुझे तो यही लगता है। या फिर हो सकता है कि कमेंट्री टेबल पे होंगे, नो वन नोज। अभी के हिसाब से cm punk advertise करेंगे, तो ये स्पेकुलेशन से आपको क्या लगता है क्या होना चाहिए, WWE को क्या करना चाहिए, कमेंट करके आप लोग जरूर से बता सकते हो। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि AJ Styles the phenomenal one को लेके। तो AJ Styles अब लगता नहीं है भाई कि कभी वर्ल्ड चैंपियन बनेंगे, जिस तरीके से उनकी बुकिंग हो रही है वो देख के एटलीस्ट नहीं लगता है। लेकिन AJ Styles का डिजायर जरूर है कि वो वर्ल्ड चैंपियन बने एक बार। इंटरव्यू में कहते हैं वो कि रिसेंट इंटरव्यू में आप देख सकते हो AJ Styles says that he needs the WWE championship one more time before it it's time to call it quits. कहते हैं AJ Styles कि मुझे वो WWE Championship यानी बेसिकली वो वर्ल्ड चैंपियनशिप एक बार फिर से चाहिए अपने शोल्डर्स के ऊपर, अपने वेस्ट के ऊपर, इससे पहले कि मैं क्विट करूं यानी कि WWE से रिटायर हो जाऊं। तो AJ Styles अपने रिटायरमेंट की बात भी पहले कर चुके हैं एंड वो कंफर्म करते हैं कि अब मैं प्रो रेसलिंग से अगर रिटायर होऊंगा तो WWE से ही होगा, ऐसा नहीं कि मैं किसी और प्रमोशन में जाऊंगा, वैसा कुछ भी नहीं है। एंड मैं चाहता हूं कि रिटायर होने से पहले मैं एक बार WWE Championship वापस से जीतूँ। तो ये AJ Styles की इच्छा, AJ Styles चाहते हैं ये वर्ल्ड चैंपियनशिप वापस से जीतें। अब इसके चांसेस देखो थोड़े कम लगते हैं because roster काफ़ी स्टैक्ड हो चुका है एंड AJ Styles के ऊपर WWE कैसे चांस लेगी वो थोड़ा सा मेरे दिमाग में क्वेश्चन है, because AJ Styles अगर चैंपियन बनेंगे भाई रिटायरमेंट से पहले तो इनको ये चीज़ तीन, तीन साल के अंदर अंदर करनी होगी एंड Cody Rhodes भाई इस टाइम तक चैंपियन रहेंगे, cm Punk वगैरह, तो मुश्किल है थोड़ा, लेकिन हाँ कुछ भी इंपॉसिबल नहीं है। अभी AJ Styles चाहते हैं कि ये चीज़ एक बार हो, डिजर्व तो भाई बाकी वो करते ही है, वो तो हमें पता है, बट let's see WWE क्या करती है क्या नहीं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि पीपल्स चैंपियन the rock को लेकर। तो भाई रॉक की एक नई मर्चेंडाइज रिलीज हुई है एंड बहुत ही तगड़ी मर्चेंडाइज रिलीज हुई है, आप देख सकते हो यहाँ पे। यहाँ पे ये है रॉक की नई मर्चेंडाइज जहाँ पे वो थप्पड़ लगा रहे हैं Cody Rhodes को एंड ये बैटमैन वाले से इंस्पायर्ड है, वो जो बैटमैन वाला मीम था या जो भी था वो क्लिप आर्ट, उससे इंस्पायर्ड है ये। एंड यहाँ पे देख सकते हो कि Cody Rhodes यहाँ पे कह रहे हैं इस मर्च में कि hey Rock my fans are not cry baby, लेकिन रॉक थप्पड़ लगा के बोलते हैं shut up your all cry babies. तो ये जो है मर्च WWE ने रिलीज कर दिया ऑफिशियली एंड Smackdown में आपको रॉक ये पहन के आते हुए दिखेंगे मोस्ट लाइकली कल एंड बाकी नीचे बैंग लिखा है, तो ये जबरदस्त थप्पड़ पड़ा है Cody Rhodes को एंड इसको मर्च में WWE ने कन्वर्ट भी कर दिया। तो अभी के हिसाब से भाई देखना है इसकी सेल्स कितनी बढ़ती है, ये तो मैं लिख के दे रहा हूँ, ये जो इतनी ज़बरदस्त मर्च है इसकी सेल्स बढ़ेगी भाई, बहुत ही भयंकर बढ़ेगी, ये मैं hundred percent, hundred and ten percent guarantee देके कह सकता हूँ। बाकी Smackdown में बस रॉक इसको पहन के आ जाए। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में। तो आपने अगर रॉयल रंबल देखा होगा विमेंस रंबल मैच स्पेशली, तो वहाँ पे आपको देखने को मिली होगी इंपैक्ट से आती हुई Jordynne Grace. इंपैक्ट से आई थी, उनको काफ़ी तगड़ा रिएक्शन मिला था, उसके बाद उनको काफ़ी अप्रिशिएट भी करा गया था W W back stage and Impact वगैरह के साथ डब्ल्यू डब्ल्यू का ही हल्का सा कोलैबोरेशन था टीएनए के साथ। तो अब जो है Jordynne Grace वापस से WrestleMania 40 में आ सकती हैं, चांसेस बताया जा रहा है बिकॉज इन्होंने अभी रिसेंटली एक ट्वीट करा, जो कि आप लोग सीधा ट्वीट देख सकते हो अपने स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे Jordynne Grace कहती हैं accepting bookings in April 4 to 7 in around Philadelphia. उसके बाद इंक्वायरी के लिए अपने ईमेल एड्रेस को, जीमेल एड्रेस को ड्रॉप करती हैं। इनका कहना है कि मैं 4 अप्रैल से 7 अप्रैल के बीच में फिलाडेल्फिया में रहूंगी एंड उस टाइम पे मैं बुकिंग्स एक्सेप्ट कर रही हूँ, यानी इंडी इवेंट्स वगैरह के लिए। अब आपको मालूम है कि फिलाडेल्फिया से WrestleMania होने वाला है एंड जो ये टाइम फ्रेम है 7 से 4 या फिर जो भी 4 से 7 का, तो ये जो है सेम वही WrestleMania 40 का टाइम होने वाला है। तो क्या इसका मतलब ये है कि एक बहुत ही मेजर टीज है कि Jordynne Grace WrestleMania में आने वाली है? देखो आ तो बिल्कुल सकती है, इसमें कोई डिनाइल नहीं है, लेकिन क्वेश्चन मेरा ये है कि ये आके करेंगी क्या? ऑलरेडी काफ़ी WrestleMania स्टैक्ड दिख रहा है, विमेंस डिवीजन में तो और ज़्यादा दिख रहा है भाई, बेली इयो स्काई कंफर्म है, बियांका ब्लेयर का मैच कंफर्म होगा, जेड कारगिल होने वाली है कार्ड में, साथ में इनका भी मैच कंफर्म है, बेकी लिंच एंड रिया रिप्ली का, तो और किसी के लिए स्पॉट बच कहाँ रहा है। लेकिन हाँ अभी के हिसाब से इन्होंने ट्वीट करा है तो काफ़ी हद तक लोग स्पेकुलेट कर रहे हैं कि शायद ये WrestleMania में देखने को मिलेंगी। अब क्या आप चाह, चाहते हो कि आपको Jordynne Grace देखने को मिले WrestleMania के अंदर? कमेंट करके आप लोग अपने रिएक्शंस, अपने थॉट्स जरूर से बताना। फिलहाल के हिसाब से गाइस इस वीडियो के लिए कुछ अपडेट्स, I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिलो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसी W W news, rumour update सब कुछ टाइम टू टाइम मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट सॉफ्टवेयर काफी इंटरेस्टिंग वीडियो में।